हेलो एवरीवन, मैं हूं Anita. Welcome back to our new video. आज मैं इस वीडियो में आप लोगों के साथ मेरा वीकली cleaning routine शेयर करने वाली हूं कि मैं अपने घर को किस तरह से क्लीन करती हूं, वीकली cleaning करती हूं और किस तरह से अपने चीज़ों को अच्छी तरह से क्लीन एंड ऑर्गेनाइज रखती हूं। आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आएगी। तो चलिए देखते हैं क्या है मेरा वीकली cleaning routine. Cleaning करने से पहले सभी चीज़ों को मैं एक साथ, जो भी cleaning टूल्स होते हैं, जो भी अस्त्र शस्त्र होते हैं सफाई करने के लिए, सभी चीज़ों को मैं बास्केट में एक साथ इस तरह से ले लेती हूँ कि बार-बार हमें सभी चीज़ों को लेने के लिए जाना ना पड़े, एक साथ रहेगा तो जिस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी उस चीज़ को हम ले सकते हैं एक ही जगह से। तो इस तरह से देखिए सभी चीज़ों को मैंने रेडी कर लिया है। अब सबसे पहले मैं अपने लिविंग रूम की cleaning करूँगी। यहाँ पे मैं डिसाइड कर लेती हूँ हर वीक में कि किस रूम की मुझे cleaning करनी है, क्योंकि दो बेडरूम, एक हॉल और एक Kitchen है। तो इसके लिए मैं इस तरह से डिसाइड करके रखती हूँ कि एक वीक में एक दिन मैं हॉल की cleaning करूँगी, एक दिन Kitchen की, एक दिन बेडरूम की, एक दिन दूसरे बेडरूम की। इस तरह से करने से हमारा फिर जो रूम की का टर्न एक मंथ के बाद आता है, तो एक मंथ में काफ़ी चीज़ें गंदी हो जाती हैं, वहाँ पे धूल मिट्टी भी जमा हो जाती है। तो इस तरह से मेरे हॉल का, लिविंग रूम का आज टर्न आया है वन मंथ के बाद। तो यहाँ पे थोड़ा बहुत धूल मिट्टी और झाले हो जाते हैं, तो उसे मैं इस तरह से झाड़ू से ही इस तरह से सभी जगह पे डस्टिंग कर लेती हूँ, क्योंकि ऊपर के पोर्शन पे जब हम इस तरह से झाले या धूल मिट्टी को झटकते हैं तो नीचे के भी सभी चीज़ों पे धूल मिट्टी जमा हो जाती है। तो इस तरह से सबसे पहले मैं ऊपर के पोर्शन को क्लीन करती हूँ। इस तरह से ऊपर चारों तरफ दीवार को अच्छे से धूल मिट्टी और झालों को झटक लेने के बाद तो जो फिर उसके बाद जो पंखे हैं उसे भी मैं अच्छी तरह से उसकी भी cleaning कर लेती हूँ, क्योंकि अगर हम महीने में या हफ्ते पंद्रह दिन में इस तरह से पंखों की cleaning ना करें तो उसमें बहुत सारा धूल मिट्टी जमा हो जाता है, फिर उसे क्लीन करने में बहुत सारा टाइम लग जाता है। तो इस तरह से मैं हर वीकली में या मंथली में इस तरह से अपने जो भी पंखे हैं इन्हें मैं क्लीन कर लेती हूँ। उसी के साथ यहाँ पे मेरे लिविंग रूम में सैंडिलियर है, उसे भी मैं इस तरह से ब्रश से अच्छी तरह से क्लीन कर लेती हूँ। तो इस तरह से जो भी उस पर धूल मिट्टी लगी रहती है वो साफ़ हो जाता है और बहुत ज़्यादा गंदगी जमा नहीं होता है। फिर जब भी कभी फेस्टिवल कुछ आता है तो उसके लिए मुझे बहुत ज़्यादा टाइम नहीं देना पड़ता है। इस तरह से जो भी सीलिंग के ऊपर और दीवारों की डस्टिंग और झालों की सफाई हो जाती है तो नीचे के सभी चीज़ों पे धूल मिट्टी आके बैठ जाती है। तो उसे भी फिर मैं इस तरह से जो भी यहाँ पे मेरे छोटे-मोटे जो शोपीस मैंने लगा रखे हैं घर को डेकोरेट करने के लिए, उन सभी चीज़ों को हटा के फिर इन सब की भी डस्टिंग करती हूँ। इसे तो मैं वैसे डेली में सभी चीज़ों को क्लीन करती हूँ, लेकिन आज अब ऊपर की सफाई हुई है, धूल मिट्टी और झालों की सफाई हुई है, तो इस पर और ज़्यादा धूल मिट्टी आके बैठ गया है। तो इसे भी सभी चीज़ों को हटा के अच्छी तरह से सभी चीज़ों की cleaning कर लूँगी, अच्छे से स्प्रे कर करके सभी चीज़ों को क्लीन कर लेंगे। इस तरह से जब हम करते हैं तो हमें ज़्यादा बर्डन नहीं आता है। और एक एक रूम को अगर हम डिसाइड करके रखें कि हमें वीक में इस दिन इस रूम की सफाई करनी है, इस रूम की इस दिन सफाई करनी है, तो हमारा काम बहुत आसान हो जाता है और एक हमारे हैबिट में बन जाता है, तो जिसके लिए हमें एक्स्ट्रा ना टाइम देना पड़ता है, ना हमें काम का बर्डन आता है। तो इस तरह से मेरी इस पोर्शन की भी cleaning हो चुकी है। तो इस तरह से यहाँ पे cleaning करने के बाद अब यहाँ पे मैं डेली में हम जब भी डस्टिंग करते हैं, पोछा मारते हैं, तो सोफ़े के नीचे की तरफ रोज़ हम हटा के तो चीज़ों को क्लीन नहीं करते हैं, क्योंकि सोफ़ा फर्नीचर सब हैवी होते हैं। तो यहाँ पे इस तरह से जब मैं वीकली cleaning करती हूँ तो इस तरह से सोफ़े को हटा के और यहाँ पे जो यहाँ पे विंडो है, कांच है, उसे भी मैं क्लीन कर लेती हूँ कॉलिन डाल के। तो इस तरह से जब मंथ में एक बार cleaning होती रहती है तो बहुत सारा धूल मिट्टी नहीं जमा होता है, विंडो भी हमारे उसके कांच भी अच्छी तरह से क्लीन हो जाते हैं। तो इस तरह से देखिए मैं कॉलिन डाल के मेरे जो विंडो के स्लाइड्स हैं कांच के, उसे मैं अच्छी तरह से क्लीन कर लेती हूँ। उसी के साथ जब सोफ़ा हटाती हूँ तो देखिए इस तरह से बहुत सारा धूल मिट्टी नीचे की तरफ बैठा रहता है। जब हम डेली में पोछा मारते हैं तो अंदर की तरफ कितना भी हम हाथ डाल के अंदर की सफाई करें, लेकिन नीचे कोने-कोने तक सफाई नहीं होती है। तो इस तरह से अगर हम वीकली क्लीन करें तो बहुत ज़्यादा धूल मिट्टी नहीं बैठता है। तो इस तरह से देखिए जो कि तीन चार हफ्ते में मेरा एक रूम का टर्न आता है, फिर भी आप देख सकते हैं यहाँ पे कितनी सारी धूल मिट्टी जमा हो गई है।
और साथ ही साथ देखिए जब हम सोफ़े को रोज़ तो हम उसकी डस्टिंग सामने की तरफ से करते ही हैं, उसे झटकते हैं, लेकिन पीछे की तरफ भी बहुत सारे झाले और धूल मिट्टी हो जाते हैं। तो जब मैं इस तरह से डीप cleaning करती हूँ वीकली में, तो मैं उस सभी चीज़ों को पीछे से भी अच्छे से ब्रश से डस्टिंग कर लेती हूँ कि क्योंकि पीछे की तरफ भी बहुत सारी धूल मिट्टी और झाले बन जाते हैं। तो इस तरह से सोफ़े की पीछे से cleaning कर लेती हूँ।
तो इसे मैं कोशिश करती हूँ हाथ से ही पोछा मारने की। और मेरी आदत है कि मैं झाड़ू लगाना ज़्यादा प्रेफर नहीं करती हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि झाड़ू लगाने पे यहाँ वहाँ डस्ट उड़ते हैं, तो आप वो गीले पोछे में ही सभी डस्ट को मैं इस तरह से समेट लेती हूँ। तो इस तरह से पोछा मारने पे बहुत अच्छी तरह से पोछा भी लग जाता है और हमारा टाइम भी सेव होता है। नहीं तो पहले झाड़ू लगाओ फिर पोछा मारो, तो मैं प्रेफर करती हूँ इस तरह से पहले साथ ही साथ पोछे में ही सभी चीज़ों को समेट लेने की।
देखिए, इस तरह से हाथ से पोछा मारने पे सोफ़े के पीछे कितने अच्छी तरह से cleaning हो चुकी है। अब यहाँ पे मैं फ्लोर को ड्राई होने के बाद सोफ़े को एडजस्ट कर दे रही हूँ। इसी तरह से जब मैं वीकली cleaning करती हूँ तो ये जो मेरा टीवी यूनिट है, इसके नीचे के भी पोर्शन को मैं उसी तरह से सभी चीज़ों को हटा के यहाँ पे भी cleaning करती हूँ। जैसे कि मैंने कहा कि जब भी हम पोछा मारते हैं तो कितना भी नीचे की तरफ हम हाथ डाल के cleaning करें, पोछा मारें, लेकिन पूरी तरह से cleaning नहीं हो पाती है। तो जब मैं इस तरह से वीकली cleaning करती हूँ तो सभी चीज़ों को कोशिश करती हूँ हटा के और इसे क्लीन करूँ। तो इस तरह से पीछे की तरफ बहुत सारे वायर्स होते हैं जिसमें बहुत सारे धूल मिट्टी झाले जमा हो जाते हैं। तो इस तरह से जब हम हटा के वीक में, मंथ में cleaning करते जाएंगे तो बहुत सारा गंदगी हमारे घर में जमा नहीं होगी और हमें काम का बर्डन भी नहीं आएगा। जब भी कभी अगर कोई गेस्ट हमारे घर पे आने वाला हो या मेहमान या कोई फेस्टिवल हो तो हमें ज़्यादा टाइम नहीं देना पड़ेगा घर को क्लीन करने के लिए। इसी तरह जब मैं वीकली डीप cleaning करती हूँ तो जो शू रैक है हमारा वो बहुत ही छोटा सा है, तो उसमें बहुत सारे शूज़ और चप्पल जो भी होते हैं उसे रखते रखते उसमें धूल मिट्टी भी जमा हो जाती है। पैर से जूते चप्पल के थ्रू बहुत सारी धूल मिट्टी चप्पल में आते हैं, मिट्टी आती है। तो उसे मैं इस तरह से सभी चीज़ों को हटा के और इसे भी क्लीन करती हूँ। और साथ ही साथ महीने में एक बार चेक करती हूँ कि कोई जूता चप्पल जो भी हमें नहीं यूज़ में हो या उसे वो छोटा हो गया हो तो उसे मैं साइड में कर देती हूँ, किसी को दे देती हूँ या फेंक देती हूँ, क्योंकि इस तरह से अननेसेसरी सभी चीज़ें उसमें जमा होती जाएगी और फिर हमें रखने के लिए जगह भी नहीं होगा और शू रैक में गंदगी भी फैलती जाएगी। तो इस तरह से मैं वीक में एक दिन मेरे शू रैक को भी क्लीन करती हूँ। वीकली डीप cleaning के रूटीन में मैं इस तरह से जो भी हमारे फर्नीचर होते हैं उसके ऊपर का सेक्शन होता है उसे भी मैं डिसाइड करती हूँ कि एक एक दिन वीक में एक दिन इस कबर्ड के ऊपर का पोर्शन पोछूँ, क्योंकि रोज़ रोज़ हम ये ऊंची जगह पे होती हैं तो इसे हम रोज़ रोज़ चढ़ के तो क्लीन नहीं कर सकते हैं। तो इसे मैं डिसाइड करके रखती हूँ कि हफ्ते में एक दिन इस रूम के कबर्ड के ऊपर का पोर्शन क्लीन करूँ, कभी उस कबर्ड के ऊपर का पोर्शन क्लीन करूँ। तो इस तरह से हमारी चीज़ें बहुत अच्छी तरह से ऑर्गेनाइज और क्लीन रहती हैं। और साथ ही साथ महीने में, हफ्ते में मैं इस तरह से सभी जो हमारे घर के डोर होते हैं, बेडरूम के, बाथरूम के, उनकी भी मैं cleaning करती हूँ। उस तरह से मैं उसे भी क्लीन करती हूँ। इस तरह से जब हम cleaning करते हैं और ये सब पोर्शन ऐसे होते हैं कि सभी के नज़र में आते हैं, अगर कोई हमारे घर में आ जाए और बहुत टाइम तक अगर हम cleaning ना करें, उसे ऐसे ही छोड़ दें तो बहुत ही बुरी तरह से वो गंदे हो जाते हैं, जो देख के गंदा लगता है हमें खुद को। तो इस तरह से अगर हम वीक में एक एक दिन इस तरह से डिसाइड करके रखें तो बहुत अच्छी तरह से हमारा घर ऑर्गेनाइज और क्लीन रहेगा और हमें काम का बर्डन भी नहीं आएगा। क्योंकि इस तरह से जब हम एक रूटीन बना के रखते हैं तो हमें एक
इफ़ेक्टलेस हम काम कर सकते हैं, उसमें हमें एफ़र्ट डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है क्योंकि वो हमारे हैबिट में आ जाता है। इसी तरह से वीक में पंद्रह दिन पे वह जो टॉयलेट में इस तरह से हमारे एग्जॉस्ट होते हैं उसे भी मैं क्लीन करती हूँ। उसे अगर हम क्लीन नहीं करें तो उसमें बहुत सारा आप देख सकते हैं इस तरह से धूल मिट्टी जमा हो जाती है और फ़ैन अच्छी तरह से फिर काम नहीं करता है, उसमें से हवा नहीं फील होती है। तो इस तरह से उसे भी मैं वीक में पंद्रह दिन में इसकी cleaning करती हूँ क्योंकि इसमें बाहर से धूल मिट्टी आके बहुत ज़्यादा बैठ जाती है एग्जॉस्ट में। तो इसकी भी मैं cleaning वीक में या पंद्रह दिन पे ज़रूर करती हूँ। साथ ही साथ जो हमारे बाथरूम टॉयलेट के ग्लासेस होते हैं विंडो में, उसे भी मैं क्लीन करती हूँ क्योंकि मेरे विंडो में जो ग्लास लगा है उसमें बहुत सारे कबूतर बाहर की तरफ आते हैं और बहुत सारी गंदगी कर देते हैं। तो उसे भी मैं रेगुलर में पंद्रह दिन में वीक में इसे भी क्लीन करती हूँ क्योंकि अगर ग्लास में बहुत सारी गंदगी बैठ जाती है तो हमारे बाथरूम टॉयलेट में रोशनी पास नहीं होती है, उसमें अंधेरा जैसा हो जाता है। तो उसे भी मैं कोशिश करती हूँ कि वीक में या पंद्रह दिन में इसे भी क्लीन करूँ। और यहाँ पे मैं जो ग्लासेस को क्लीन करती हूँ बहुत ही नाजुक होते हैं, तो उसे मैं इस तरह से जो पुराने सॉक्स होते हैं घर में उसी से मैं उसे क्लीन करती हूँ। बहुत अच्छी तरह से cleaning हो जाती है, उसे हमें निकाल के भी ग्लास को क्लीन करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। बस थोड़ा सा गीला करके आप सॉक्स को और इस तरह से पोंछते जाएं तो आप देखेंगे कि बहुत अच्छी तरह से ये ग्लास क्लीन हो जाते हैं। और साथ ही साथ वीक में मैं अपने जो डोर मैट्स होते हैं बाथरूम टॉयलेट या जहाँ भी हम डोर मैट्स यूज़ करते हैं मैं उसे भी सभी को चेंज करती हूँ क्योंकि वीक में यूज़ करते करते हमारे डोर मैट्स भी बहुत बुरी तरह से गंदे हो जाते हैं। सो फ्रेंड, ये था मेरा आज का वीडियो। तो इस तरह से मेरी वीकली cleaning होती है। I hope आप लोगों को पसंद आई हो, आप लोगों के लिए यूज़फुल हो। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना और अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना और बेल का भी बटन ज़रूर प्रेस करना कि मेरी आने वाली अगली सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.